तो गाइज़ कभी-कभी ऐसा होता है कि जब भी हम कोई टिकट को बुक करते हैं और चार पांच लोगों का टिकट एक ही साथ हम बुक करते हैं, फिर भी जब टिकट बुक हो जाता है तो किसी का सीट आगे और किसी का पीछे हो जाता है, मतलब एक ही साथ सीट नहीं मिलता है। इसका क्या कारण होता है और कैसे हम टिकट को बुक करेंगे कि जो भी लोग हैं उनका टिकट जो है, उनका जो सीट है वो एक ही जगह पर मिल जाए। कौन सी गलती करते हैं जिससे हमें एक जगह पर सीट नहीं मिल पाता है, तो सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा और चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर दीजिएगा। तो दोस्तों मैं आसिफ और आप देख रहे हैं Ashif azad YouTube चैनल। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
तो गाइज कैसे हम एक ही जगह पे अपने साथ वाले लोगों का टिकट बुक कर सकते हैं, उसको करने के लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, अपने IRCTC rail connect app को ओपन करेंगे। जब भी हम टिकट को बुक करते हैं उसी टाइम ही करना होता है। जैसे कि यहाँ पे ओपन हो गया, अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक करता हूँ और लॉगिन कर लेता हूँ। मैक्सिमम लोगों को पता होता है कि कैसे हम टिकट को बुक करेंगे कि एक ही जगह पे सबका सीट मिल जाए, और कुछ लोगों को पता नहीं होता है, जिसके कारण वो जब टिकट बुक कर देते हैं तो किसी का सीट तेरह मिल जाता है और किसी का तेईस मिल जाता है, मतलब एक ही कोच में इधर उधर रख देता है, या फिर कभी-कभी क्या होता है कि दूसरे कोच में भी दे देता है। तो गाइज़ आपको वो गलती नहीं करनी है, जैसे मैं बता रहा हूँ वैसे ही आपको टिकट को बुक करना है। इससे क्या होगा कि एक ही जगह पर आप लोग का टिकट जो है वो बुक हो जाएगा। तो गाइज़ लॉगिन करने के बाद आपको जैसे यहाँ पे ट्रेन पे क्लिक करना है, जैसे कि नॉर्मल आप टिकट को बुक करते हैं वैसे ही आपको चेक करना है। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पे गुवाहाटी से न्यू दिल्ली के लिए सिलेक्ट किए हैं और यहाँ पे हम क्या करते हैं, कोई भी डेट जो है वो सिलेक्ट कर लेते हैं। जैसे कि आपको पता होगा कि एक जगह सीट लेने के लिए कंफर्म सीट मतलब अवेलेबल सीट होना चाहिए। तो मैंने मान लिया यहाँ पे अगस्त में तेईस को अगर चेक कर रहा हूँ, यहाँ पे देख रहा हूँ अवेलेबल सीट है कि नहीं। जब अवेलेबल सीट होता है तभी आपको आपके चॉइस के हिसाब से सीट मिल जाता है। जैसे कि मान लीजिए हम यहाँ पर अगर चेक करते हैं कि इस ट्रेन में अवेलेबल है कि नहीं, तो यहाँ पे देखिए अवेलेबल दिखा रहा है। तो हम यहाँ पे अपने चॉइस के हिसाब से सीट ले सकते हैं, मतलब एक ही जगह पे हम टिकट को बुक कर सकते हैं। अगर ये वेटिंग रहता तो ये ऑप्शन ही शो नहीं होता। मान लीजिए हम यहाँ पे अपना मास्टर लिस्ट वगैरह डाल देते हैं। अब क्या करना होता है, मेन आपको यहीं पे करना होता है जो भी करना होगा आपको। जैसे कि यहाँ पे एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा book only if confirm berth are allocated, तो आपको क्या करना है, सबसे पहले इस पर तो क्लिक कर देना है। उसके बाद अगर आप चाहते हैं कि किस स्पेसिफाइड अगर कोच में चाहिए आपको ए, सीट, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे कोच नंबर डाल देना है। अगर आपको नहीं, नहीं जाना है, मतलब किसी भी, किसी भी कोच में आ जाए आपको उसको कोई दिक्कत नहीं है, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करना है रिजर्वेशन चॉइस पे। यहीं पे आपको मेन काम करना है, इस पर क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा book only if all berth are allocated in the same coach. तो आपको क्या करना है, अगर आप चाहते हैं कि एक ही जगह पे एक ही कोच में सीट मिले तो आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा। जैसे कि मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ। अगर आप चाहते हैं कि एक सीट जो है वो लोअर बर्थ मिले, जैसे यहाँ पे लिखा है book only if at least one lower berth is allocated, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। अगर आप चाहते हैं कि book only if two lower berth are allocated, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। अगर आपको लोअर बर्थ मिडिल बर्थ से मतलब नहीं है तो आपको यहाँ पे book only if all berth are allocated in the same coach पे क्लिक कर देना है।
मैक्सिमम लोग क्या करते हैं कि यहाँ पे नॉन ही रहने देते हैं, जिसके कारण क्या होता है कि जब वो टिकट बुक करते हैं तो अपने मन से जहाँ भी मन करता है वहाँ पे सीट दे देता है, एक ही कोच में देता है या कभी-कभी दूसरे कोच में दे देता है। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि एक ही जगह मिले तो आपको इस पर क्लिक कर देना होगा। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए लिखा आ जाएगा book only if all berths are allocated in the same coach. उसके बाद आपको क्या करना है, नॉर्मली जैसे कि आप टिकट को बुक करते हैं वैसे ही आपको टिकट को बुक करना है, पेमेंट वगैरह कर देना है। अब जो आपका टिकट बुक होगा वो उसी कोच में और आपका जो सीट मिलेगा वो एक ही जगह पे सबका सीट मिल जाएगा। तो आपको ये गलती नहीं करना है। आपको क्या करना है कि जब भी टिकट को बुक करिए, अगर अवेलेबल है तो आपको यहाँ पे book only if all seats are allocated in the same coach जो यहाँ पे लिखा है उस पर क्लिक कर दें और ऊपर यहाँ पे book only if confirm berth are allocated पे क्लिक कर दें। अगर आप ऐसा कर देते हैं तो आपको 100% चांस होता है कि आपका जो सीट है वो एक ही जगह मिल जाएगा। तो गाइस आशा करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे अपने टिकट को बुक करना है जिससे कि आपका जो सीट है वो एक ही जगह पे मिल जाए। तो वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए और चैनल पर तो सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।